मायके में बेटी-दामाद और नाती की मौत, कैसे क्या हुआ? झारखंड, पलामू 25 साल की सविता और उसके दो महीने के बच्चे ईशु कुमार की डेड बॉडी कमरे से मिलने के बाद घर में तहलका मच गया। वहीं 27 साल का दामाद योगेंद्र भुया बेसुध पड़ा मिला। उसकी साँसें चल रही थी। जल्दबाजी में उसे अस्पताल ले जाया गया, जहाँ इलाज के दरमियान उसने भी दम तोड़ दिया। घटना पलामू के नौडीहा बाजार थाना क्षेत्र के नामुदाग के तेलियाडीह से सामने आई है। मौके पर पहुँची पुलिस जाँच में जुटी है। योगेंद्र मूल रूप से बिहार के गया का रहने वाला था। वह अपने ससुराल में रहकर मजदूरी करता था। घटना के बारे में मृतका के घर वालों ने बताया कि कुछ साल पहले ही दोनों की शादी हुई थी। गुजरे कुछ दिनों ने दोनों पति पत्नी में किसी बात को लेकर खटपट चल रही थी। आज सुबह देर तक जब बेटी नहीं उठी और दूध मुन्हे नाती के रोने की आवाज नहीं आई तो उन्हें चिंता हुई। दरवाजा अंदर से बंद था। काफी खटखटाया पर किसी ने दरवाजा नहीं खोला। तब दरवाजे को तोड़ दिया गया। अंदर का दृश्य देख पैरों तले जमीन खिसक गई। बेटी और नाती मरे पड़े थे, जबकि दामाद बेहोश था। खबर मुखिया और पुलिस को दी गई। नौडीहा थानेदार अमन कुमार अपनी टीम के साथ घटनास्थल पर पहुँचे। डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और पुलिस आगे की तफ्तीश में जुट गई।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।